हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल GYAN GANGA HINDI में। और आज आप लोगों के लिए लेकर के आए हैं जीके के कुछ महत्वपूर्ण प्रश्नोत्तर जो एग्जाम के लिए बहुत ही ज़्यादा लाभदायक होने वाले हैं। तो उम्मीद करते हैं कि आपको ये वीडियो पसंद आएगा। वीडियो लास्ट तक जरूर देखें, अगर पसंद आए तो दोस्तों में शेयर करें और वीडियो को लाइक ज़रूर करें। और किसी भी तरह का कोई प्रश्न हो, क्यूरी हो तो ज़रूर हमें कमेंट्स करें। चलिए बिना देर किए जो है वीडियो आज का शुरू करते हैं और देखते हैं पहला प्रश्न कौन सा है। पहला प्रश्न है कि वंदे मातरम राष्ट्रीय गीत के रूप में किस तिथि को स्वीकार किया गया? क्या 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को, 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास ईस्वी को, 26 जनवरी 1950 ईस्वी को या 5 मार्च 1931 को? तो जैसा कि आप जानते हैं कि 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस ईस्वी को हमारा देश जो था वो आज़ाद हुआ था, अंग्रेज़ों की दासता से मुक्त हुआ था। उसी तरह 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास ईस्वी को जो है हमारा जो संविधान है वो बन कर के तैयार हो गया था। और 5 मार्च 1931 जो है इस समय जो है महात्मा गांधी ने जो है लॉर्ड इरविन से जो है इरविन समझौता या दिल्ली समझौता किया था, जो सविनय अवज्ञा आंदोलन के समय में हुआ था। तो हमारा सही आंसर हो जाएगा 26 जनवरी 1950 ईस्वी को। इसी दिन हमारा संविधान लागू हुआ था और उसी दिन वंदे मातरम को जो है राष्ट्रीय गीत के रूप में स्वीकार किया गया था। तो चलते हैं फिर नेक्स्ट प्रश्न को देखते हैं और नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं क्या होने वाला है। नेक्स्ट प्रश्न है कि रणजी ट्रॉफी का संबंध किस खेल से है? क्या फुटबॉल से है, हॉकी से है, पोलो से है या क्रिकेट से है? पोलो जो खेल है इसको चौगान भी बोला जाता है, इसको चौगान बोला जाता है। तो ये जो हमारा सही उत्तर होगा ये होगा क्रिकेट। रणजी ट्रॉफी जो है वो क्रिकेट से संबंधित है। चलते हैं अब अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न देखते हैं क्या होने वाला है। अगला प्रश्न है कि रतौंधी किस विटामिन की कमी से होता है? रतौंधी क्या होता है? इसमें रात में जो है लोगों को दिखाई नहीं देता है। क्या ये किस बीमारी से हो, किस विटामिन की कमी से होता है? Vitamin A, vitamin B, vitamin C और विटामिन डी। तो इसका सही जवाब हो जाएगा विटामिन ए। विटामिन ए की कमी से जो है रतौंधी की बीमारी होती है। बी की कमी से जो होता है वो बेरी बेरी होता है। सी की कमी से जो होता है स्कर्वी होता है। तो इस तरह से हमारा सही उत्तर हो जाएगा विटामिन ए, जिसकी वजह से रतौंधी होती है। नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं। नेक्स्ट प्रश्न क्या है? आराम हराम है का नारा किसने दिया? महात्मा गांधी, सुभाष चंद्र बोस, जवाहरलाल नेहरू या सरोजिनी नायडू? तो इसका सही जवाब हो जाएगा जवाहरलाल नेहरू। जला जवाहरलाल नेहरू ने कहा था आराम हराम है। नेक्स्ट प्रश्न की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं हमारा क्या होने वाला है। नेक्स्ट प्रश्न है कि इनकलाब जिंदाबाद का नारा सर्वप्रथम किसने दिया था? रोशन सिंह, जिनको ठाकुर रोशन सिंह भी बोला जाता है, भगत सिंह, उद्यम सिंह या गांधी जी? तो इसका सही जवाब हो जाएगा भगत सिंह। भगत सिंह ने जो है इनकलाब जिंदाबाद का नारा दिया था। नेक्स्ट प्रश्न की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं क्या होने वाला है। नेक्स्ट प्रश्न है कि निर्विरोध चुने जाने वाले एकमात्र राष्ट्रपति कौन थे?
नीलम संजीव रेड्डी थे, जाकिर हुसैन थे, अब्दुल कलाम आज़ाद थे या प्रतिभा देवी सिंह पाटिल थी? तो इसका सही जवाब हो जाएगा नीलम संजीव रेड्डी जो थे वो निर्विरोध चुने जाने वाले एकमात्र भारत के राष्ट्रपति रहे हुए हैं। नेक्स्ट प्रश्न की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं क्या होने वाला है। नेक्स्ट है कि नींबू और संतरे में कौन सा विटामिन पाया जाता है? क्या विटामिन ए पाया जाता है, बी पाया जाता है, सी पाया जाता है या डी पाया जाता है? तो इसका सही जवाब हो जाएगा नींबू जो होता है उसमें विटामिन सी जो है वो बहुत ज़्यादा मात्रा में पाया जाता है। तो ये जो भी खट्टे चीज़ हैं खास करके उनमें जो है विटामिन सी पाया जाता है। नेक्स्ट प्रश्न की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं क्या होने वाला है। नेक्स्ट प्रश्न है कि रविन्द्रनाथ टैगोर ने भारत के राष्ट्रीय गान के अलावा किस एक और देश का राष्ट्रीय गान लिखा है? वो पाकिस्तान का हो है या भूटान का है, चीन का है या बांग्लादेश का है? तो इसका सही जवाब हो जाएगा बांग्लादेश। ठीक है, बांग्लादेश का जो राष्ट्रगान है उसको भी रविन्द्रनाथ टैगोर ने लिखा है। नेक्स्ट प्रश्न की तरफ चलते हैं और देखते हैं नेक्स्ट प्रश्न हमारा क्या होने वाला है। नेक्स्ट प्रश्न है कि राजघाट किसका समाधि स्थल है? समाधि यानी जब कोई मर जाता है उसे दफनाया जाता है या जलाया जाता है उस चीज़ को बोला जाता है। तो राजघाट जो है वो किसका है? महात्मा गांधी का है, सुभाष चंद्र बोस का है, जवाहरलाल नेहरू का है या सरोजनी नायडू का है? तो ये इसका सही जवाब हो जाएगा ए, राज राजघाट जो है महात्मा गांधी का समाधि स्थल है। नेक्स्ट प्रश्न की तरफ चलते हैं और नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं क्या होने वाला है। नेक्स्ट प्रश्न है कि भारत का मैनचेस्टर किसे कहा जाता है? क्या गुजरात को, महाराष्ट्र को, दिल्ली को या अहमदाबाद को? तो इसका सही जवाब हो जाएगा अहमदाबाद। अहमदाबाद जो है वहाँ बहुत सारे सूती फैक्ट्रियाँ हैं और इसीलिए जो है इसे आ, कपड़ा फैक्ट्री है, सूती कपड़ा, इसलिए इसको भारत का मैनचेस्टर कहा जाता है अहमदाबाद। नेक्स्ट प्रश्न की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट प्रश्न क्या होने वाला है? नेक्स्ट प्रश्न है हमारा कि मंदिरों की पुण्य भूमि भारत के किस राज्य को कहा जाता है? केरल, तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश या कश्मीर? तो इसका सही जवाब हो जाएगा तमिलनाडु। तमिलनाडु जो है इसे मंदिरों की पुण्य भूमि कहा जाता है। नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं। नेक्स्ट प्रश्न हमारा क्या होने वाला है? नेक्स्ट प्रश्न है कि अठारह सौ सत्तावन ईस्वी के विद्रोह में झांसी की रानी लक्ष्मीबाई ने किसके सहयोग से ग्वालियर में विद्रोह किया था? क्या वो वक्त खां थे, बहादुर शाह जफर थे, तात्या टोपे थे या इनमें से कोई नहीं थे? तो जैसा कि आप जानते हैं बख्त खां जो है वो बहादुर शाह जफर के क्या है, सेनापति है। बहादुर शाह जफर जो थे उस समय वृद्ध हो चुके थे, तो ये तो होगा नहीं, ये दोनों नहीं होगा। तो इसका सही जवाब हो जाएगा तात्या टोपे जो थे इन्हीं की मदद से जो है झांसी की रानी ने ग्वालियर में विद्रोह किया था। नेक्स्ट प्रश्न की तरफ चलते हैं और नेक्स्ट प्रश्न हमारा देखते हैं क्या होने वाला है। नेक्स्ट प्रश्न है भारत का राष्ट्रीय फूल क्या है? गुलाब, चमेली, गेंदा, कमल। तो इसका सही जवाब हो जाएगा डी, भारत का राष्ट्रीय फूल जो है वो कमल है। नेक्स्ट प्रश्न की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट प्रश्न हमारा देखते हैं क्या होने वाला है। नेक्स्ट प्रश्न है कि राष्ट्रीय विज्ञान दिवस कब मनाया जाता है? अट्ठाईस मार्च को, बीस फरवरी को, अट्ठाईस जून को या अट्ठाईस फरवरी को? तो इसका सही जवाब हो जाएगा अट्ठाईस फरवरी को जो है राष्ट्रीय विज्ञान दिवस मनाया जाता है। नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं। नेक्स्ट प्रश्न हमारा क्या होने वाला है।
मुगल सम्राट अकबर का जन्म कहाँ हुआ था? लुम्बिनी में, शांतिवन में, अमरकोट के दुर्ग में या अफगानिस्तान में? तो इसका सही जवाब हो जाएगा सी, अब अमरकोट के दुर्ग में जो है अकबर का जन्म हुआ था। उसी तरह लुम्बिनी में जो है उसमें जो है महात्मा बुद्ध का जन्म हुआ था। नेक्स्ट प्रश्न की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट प्रश्न हमारा देखते हैं क्या होने वाला है। नेक्स्ट प्रश्न है कि विश्व का सबसे छोटा महाद्वीप कौन सा है? एशिया, यूरोप, ऑस्ट्रेलिया या अफ्रीका? तो इसका सही जवाब हो जाएगा ऑस्ट्रेलिया। ऑस्ट्रेलिया जो है विश्व का सबसे छोटा महाद्वीप है, वहीं एशिया जो है सबसे बड़ा महाद्वीप है। नेक्स्ट प्रश्न की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट प्रश्न हमारा देखते हैं क्या होने वाला है। विश्व का सबसे पुराना लोकतंत्र कौन सा है? अमेरिका, फ्रांस, अवंती या सैन मैरिनो? तो इसका सही जवाब हो जाएगा डी, सैन मैरिनो जो है वो विश्व का सबसे पुराना लोकतंत्र है। नेक्स्ट प्रश्न की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं हमारा क्या होने वाला है। बिहार के पहले मुख्यमंत्री कौन थे? क्या वो श्री कृष्ण सिंह थे, भगत सिंह थे, नीतीश कुमार थे और राजेंद्र प्रसाद थे? तो इसका सही जवाब हो जाएगा श्री कृष्ण सिंह, क्योंकि नीतीश कुमार तो अभी है ही, ठीक है। तो पहले पूछ रहा है तो पहले जो थे वो श्री कृष्ण सिंह थे, तो हमारा सही आंसर हो जाएगा ए। नेक्स्ट प्रश्न की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट प्रश्न हमारा देखते हैं क्या होने वाला है। नेक्स्ट प्रश्न है कि बिहार के पहले राज्यपाल कौन थे? जयराम रमेश, जयराम दास दौलत राम, श्री कृष्ण सिंह या वीर कुंवर सिंह? तो अभी हम लोगों ने पढ़ा कि ये जो थे पहले मुख्यमंत्री थे और ये जो है कांग्रेस पार्टी से, ये जो होगा सही हमारा आंसर हो जाएगा जयराम दौलत राम जो है वो भारत बिहार के पहले राज्यपाल थे। नेक्स्ट प्रश्न की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट प्रश्न हमारा देखते हैं क्या होने वाला है। नेक्स्ट प्रश्न है कि स्वेज नहर किन दो सागरों को जोड़ती है? क्या वो प्रशांत और भूमध्य सागर है, लाल सागर और हिंद महासागर है, हिंद महासागर बंगाल की खाड़ी है या भूमध्य सागर और लाल सागर है? तो इसका सही जवाब हो जाएगा हमारा डी, भूमध्य सागर और लाल सागर को जो है स्वेज नहर जोड़ती है। नेक्स्ट प्रश्न की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं हमारा क्या होने वाला है। नेक्स्ट प्रश्न है कि पटना महिला विश्वविद्यालय की स्थापना कब हुई थी? 1920, 1925, 1930 या 1940? तो इसका सही जवाब हो जाएगा डी, 1940 ईस्वी में जो है पटना महिला विश्वविद्यालय की स्थापना हुई थी। नेक्स्ट प्रश्न हम लोग देखते हैं। नेक्स्ट प्रश्न क्या होने वाला है कि टेस्ट मैचों की एक पारी में सभी 10 विकेट लेने वाले भारतीय जो गेंदबाज हैं वो कौन है जिन्होंने सभी 10 विकेट जो है ले लिए थे? क्या वो अनिल कुंबले हैं, हरभजन सिंह है, मोहम्मद शमी है या कपिल देव है? तो इसका सही जवाब हो जाएगा ए, अनिल कुंबले जो है पहले ऐसे भारतीय खिलाड़ी हैं जिन्होंने टेस्ट मैचों में सभी 10 विकेट जो है अकेले ले लिए थे। नेक्स्ट प्रश्न की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट प्रश्न हमारा देखते हैं क्या होने वाला है। नेक्स्ट प्रश्न है कि फीफा विश्व कप 2026 का आयोजन, यह आयोजित हो गया है, आयोजन किया जाएगा, यानी कहाँ किया जाएगा? 2026 में फीफा वर्ल्ड कप का आयोजन चीन, जापान, दक्षिण कोरिया या रूस, Belarus, Finland, America, Canada, Mexico या यूएई, कतर या सऊदी अरब। तो जैसा कि अभी आप लोगों ने देखा था कि इस बार जो है यहाँ हुआ था, तो इसका सही जवाब हो जाएगा सी, अमेरिका, कनाडा और मैक्सिको। यहाँ जो है 2026 का फीफा वर्ल्ड कप होने वाला है और ये फुटबॉल से संबंधित है, आप सभी जानते ही होंगे। नेक्स्ट प्रश्न हमारा देखते हैं कि कौन सा देश दुनिया में सबसे अधिक आबादी वाला है? क्या वो संयुक्त राज्य अमेरिका है, पाकिस्तान है, भारत है या चीन है? तो जैसा कि आप सभी को मालूम होगा कि पहले चीन था, लेकिन इसका स्थान जो है भारत ने जो है क्रॉस कर लिया है। तो अब जो है इसका सही जवाब हो जाएगा सी, सबसे अधिक आबादी वाला जो है वो कौन सा देश है? वो है भारत। नेक्स्ट प्रश्न की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट प्रश्न हमारा देखते हैं क्या होने वाला है। नेक्स्ट प्रश्न है कि सर्वग्राही रक्त समूह कौन सा है? सर्वग्राही मतलब जो सभी से खून ले सकता है, वो है ए है, ए बी है या और बी है। तो इसका सही जवाब हो जाएगा सी, ए बी जो है वो सर्वग्राही है और ओ जो है सर्वदाता है, यानी ये किसी को दिया जा सकता है और ये कोई सा भी खून ले सकता है। नेक्स्ट प्रश्न की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट प्रश्न हमारा क्या होने वाला है देखते हैं। असहयोग आंदोलन किस वर्ष शुरू हुआ? 1917, 1920, 1930 और 1942। तो जैसा कि आप जानते हैं यहाँ जो हुआ था 1917 में जो है चंपारण सत्याग्रह शुरू हुआ था, 1920 जो है ये असहयोग शुरू हुआ था, 1930 जो है सविनय अवज्ञा शुरू हुआ था और ये 1942 जो है भारत छोड़ो शुरू हुआ। तो पूछ रहा है असहयोग आंदोलन, तो 1920 ईस्वी में जो है असहयोग आंदोलन शुरू हुआ था। नेक्स्ट प्रश्न की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट प्रश्न हमारा देखते हैं क्या होने वाला है। नेक्स्ट प्रश्न है कि पेनाल्टी स्ट्रोक किस खेल में प्रयुक्त होता है? क्या वो फुटबॉल में, हॉकी में, गोल्फ में या क्रिकेट में? तो इसका सही जवाब हो जाएगा बी, हॉकी में जो है पेनाल्टी स्ट्रोक शब्द का इस्तेमाल होता है। नेक्स्ट प्रश्न हमारा देखते हैं। नेक्स्ट प्रश्न क्या होने वाला है कि भारतीय संसद का निम्न सदन कौन सा है? राज्यसभा, विधानसभा, लोकसभा या संसद? तो इसका सही जवाब हो जाएगा लोकसभा जो है वह निम्न सभा है और राज्यसभा जो है ये उच्च सदन है। उसी तरह विधानसभा जो है ये राज्यों की निम्न सदन होती है और विधान परिषद जो होता है उच्च सदन होता है। तो इसको ध्यान में रखना है। नेक्स्ट प्रश्न की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट प्रश्न हमारा क्या होने वाला है? मेघदूत किसकी रचना है? कालिदास, तुलसीदास, सॉरी तुलसीदास, वाल्मीकि, कालिदास और मीरा। तो इसका सही जवाब हो जाएगा सी, कालिदास जो है उन्होंने मेघदूत की रचना करी थी। नेक्स्ट प्रश्न की तरफ चलते हैं और ये हो सकता है हमारा अंतिम प्रश्न हो। भारत की स्वतंत्रता के समय ब्रिटेन का प्रधानमंत्री कौन था? Winston Churchill, Lord Dufferin, Clement Attlee या इनमें से कोई? तो जैसा कि आप जानते हैं कि लॉर्ड डफरिन जो थे ये अठारह सौ पचासी में थे, जब जो है कांग्रेस की स्थापना हुई थी।
और उसी तरह से जो है जब भारत स्वतंत्र हुआ था उस समय जो है ब्रिटेन के प्रधानमंत्री थे क्लेमेंट एटली। तो इस तरह से हम लोगों ने कुछ महत्वपूर्ण प्रश्नों को देखा। अगर वीडियो आपको पसंद आया तो वीडियो को लाइक कर दें, अपने दोस्तों में शेयर कर दें। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में इसी तरह के कुछ मज़ेदार प्रश्नों को लेकर के जो हमारे एग्जाम से महत्वपूर्ण हो सकते हैं। तब तक आप पढ़ते रहें, सीखते रहें, देखते रहें। धन्यवाद।